अच्छा जी, कॉकटेल ब्रीडिंग सॉल्यूशंस का पार्ट 12 है ये, और आज हम एक और नया केस आपके सामने डिस्कस करूंगा। लोगों का अक्सर सवाल होता है कि यार हमारे cockatiel k bachhay mar jatay hn, तो यानी कि अंडे से निकलते हैं, 4 दिन बाद मर जाते हैं या 2 दिन बाद मर जाते हैं, किसी के एक डेढ़ हफ्ते बाद भी मर जाते हैं। तो आज मैं आपको एक मरा हुआ बच्चा दिखाऊंगा, इसी पेयर का है। इस पेयर ने ब्रीड किया है, ये सेकंड ब्रीड है इस पेयर का। तो अब मैं आपको बच्चा दिखाता हूँ जो मरा है, यानी कल निकला अंडे से और आज वो देखा मैंने तो मरा हुआ था। उसी के साथ जो एक और उसका भाई इससे एक दिन पहले निकला था, वो सही है बिल्कुल, उसको खिला भी रहे हैं, सब कुछ है। अब मैं आपको बताऊंगा कि एग्जामिन कैसे करना है आपने डेड बॉडी को। फ़ौरन से उठा के फेंक नहीं दिया करें भाई, एग्जामिन किया करें कि क्यों मरा ये। तो मैं एग्जामिन करने का तरीका बता रहा हूँ आपको। पहले देख लें आप, सबसे पहले चेक करते हैं इनका पाउच, फीडिंग पाउच। ये देखें, इसका गला बिल्कुल खाली है, आप जैसा देख सकते हैं मेरी उंगली बिल्कुल फिक्स आ रही है इसके गले के पास। ये तरीका होता है पहचानने का कि बच्चा भूख से मरा है या नहीं। ठीक है भाई, या आपने देख लिया इसका पाउच बिल्कुल खाली है, यानी कि कल ही अंडे से निकला होगा, मेरे सामने निकला था वैसे तो ये कल ही अंडे से निकला और उसके बाद साफ नज़र आ रहा है कि इसके पेरेंट्स ने इसको फीड कराया ही नहीं, जिसकी वजह से ये मर गया। अच्छा, अब इसी, इसी पेयर ने यानी कि इन इसके साथ इससे पहले दो, एक दिन पहले दो दिन पहले इसका भाई निकला है, वो ज़िंदा है, वो ठीक है बिल्कुल। अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर ये सॉफ्ट फीड का इशू होता तो जो पहले निकला है वो अब तक ज़िंदा कैसे है, यानी कि उसको ये फीड करवा रहे हैं, अभी भी करवा रहे हैं उसको। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, उसका, उसका जो पाउच है वो भरा हुआ है, मैं आपको इसी में दिखा दूंगा। पहले मैं आपको बता दूं ज़रा सा, ये बॉक्स वगैरह खोल के मैं आपको चेक करवा देता हूँ पहले। यानी कि इसका भाई जो इससे 2 दिन पहले निकला, यानी सिर्फ 1-2 दिन का फ़र्क होगा, ज़्यादा हुआ एक दिन का होगा फ़र्क, वो बिल्कुल सही है, अभी भी उसकी गले में फीड है। तो सॉफ्ट फीड का ये देखें बिल्कुल इसका पेट भरा हुआ है और मैंने चेक किया है इसको, बिल्कुल सही तनतना के टुन होके ये खा पी के बैठा हुआ है। और ये एक अंडा है, इसमें से बच्चा निकलने वाला है, आज या कल, कल तक निकल जाएगा। तो इस अंडे को मैं यहाँ से शिफ्ट कर दूंगा, क्योंकि सेम टाइमिंग दूसरे पेयर की भी है, उसके भी बच्चे निकल रहे हैं इसी तरह, एक निकला हुआ है, कुछ अंडे पड़े हुए हैं, तो ये बच्चे, ये अंडा मैं उसमें शिफ्ट कर दूंगा। हमेशा अंडा उसमें शिफ्ट किया करें भाई जिसकी टाइमिंग मैच करती हो, यानी कि जिन पेयर ने साथ ब्रीड की हो उन्हीं के अंडे शिफ्ट हो सकते हैं। ये थोड़ी कि किसी के अभी अंडे किसी ने दिए हैं और इसमें से बच्चा निकलने वाला है मैं रख दूँ तो उसके बाकी अंडे भी ख़राब हो जाएंगे, जब बच्चा निकलेगा तो वो हिलाएगा सब अंडों को। तो इसका अंडा मैं उसी के नीचे रखूँगा जिसकी टाइमिंग मैच करती होगी। ये आप बच्चा देख रहे हैं, देखें बिल्कुल खाया हुआ मुस्टंडा चुस्त दुरुस्त ये बच्चा है <laughs> और इसका भाई मर गया। अच्छा, आप देख रहे होंगे यार मैं इतनी खुशी से बता रहा हूँ, यानी लोग परेशान होते हैं, अरे है ब्रीड मेरी एक बच्चा ज़ाया हो गया, ये हो गया, यूँ हो गया। तो मैं आपको बताता हूँ मैं खुश क्यों रहता हूँ। भाई मैं खुश इसलिए रहता हूँ क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा पेयर जमा कर रखे हैं और वो काफ़ी ज़्यादा पेयर ब्रीड कर रहे हैं मेरे पास, तो इसलिए मुझे इतना अफसोस नहीं है, क्योंकि काफ़ी मेरे पास मरने के बावजूद भी भाई ठीक ठाक पैसा आ जाता है कॉकटेल में से, यार अच्छा खासे बच्चे निकल रहे हैं मेरे पास, तो इसलिए मैं खुश हूँ। तो अब इस पेयर के साथ थोड़ा सा मैं आपको इसकी डिटेल बताऊंगा, इसका चक्कर क्या है पेयर का। वो मेल दिख रहा है आपको चारकोल का, वो मेल है और उसके साथ फीमेल मैंने क्रीम की लगाई हुई है। अब मेल जो है वो दो साल से ऊपर का मेल है, ये मैं अपने दोस्त से लेकर आया था। फीमेल मेरे अपने घर की है। फीमेल की उम्र ज़्यादा नहीं है, फीमेल की उम्र है तकरीबन बहुत हुआ साल की अभी हुई होगी ये, ठीक है भाई। तो ये इसका दूसरा ब्रीड है। सेम कहानी जो ये हुई है ना, एक बच्चा इसका बिल्कुल ठीक है, उसको फीड भी करवा रहे हैं, और दूसरा बच्चा इसका जो बाद में निकला वो मर गया, उसको इन्होंने फीड करवाई ही नहीं है, ठीक है। तो सेम सेम केस ये पहली ब्रीड में भी हुआ था। तो ये क्या चक्कर है आखिर, ये क्या बात है कि ये पहले बच्चे को फीड कराते हैं, दूसरा जो निकलता है उसको नहीं कराते, ये क्या चक्कर है? अब ये बात वाकई परेशानी वाली है। मैं इतना प्रोफेशनल होने के बावजूद भी मैं सोच रहा हूँ, मैं एग्जामाइन कर रहा हूँ बार बार, और आप लोगों से डिस्कस इसलिए करता हूँ ताकि आप लोग परेशान ना हों, आप लोगों को मसले ना आए। अक्सर लोग जो है ना डिसहार्ट होकर कॉकटेल रखना ही छोड़ देते हैं, तो वो फिर बहुत ही यानी बेचारे कमज़ोर होते हैं दिल के तौर पे, यानी कि वो बड़े दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं फौरी तौर पे। तो उनके लिए मैं समझा रहा हूँ। अब देखें, कई लोग ये बोलते हैं, कहीं एक मिथ है कॉकटेल के बारे में, कई लड़के आपने सुना हो कहते होंगे यार मेरे कॉकटेल ने बच्चे मार दिए। अब आप देख रहे हैं इसके पैर, पता लग रहा है कि खाए हुए हैं, यानी कि किसी ने खाए हैं इसके पैर। तो ये मिथ होती है कॉकटेल के बारे में कि कॉकटेल अपने बच्चे खा जाता है। अब ये पैर खाए हुए हैं, ये कैसे खाए हुए हैं मैं आपको बताता हूँ। इनके पेरेंट्स नहीं खाए हैं, मगर इनके पेरेंट्स ने बच्चे को नहीं मारा, अपने बच्चों को कभी कॉकटेल नहीं मारता। अब आप बोलेंगे जब पैर खाए हुए हैं तो खाए हुए कैसे फिर ये, मैं आपको बताता हूँ। जब ये बच्चा मर गया, जब ये मर गया बिल्कुल दब गया, ये सरफेस के साथ लग गया, तो फिर जब मरे हुए बच्चे को कॉकटेल क्या करते हैं, इनकी आदत होती है जब कोई मर जाता है ना बच्चा, तो ये उसको चबाना शुरू कर देते हैं, इनको पता चल जाता है कि मर गया, ये चबाना शुरू कर देते हैं और ये कुदरती अमल है। अब बंदा क्या समझता है कि शायद इन्हों ही ने मारा है, यानी कि इसके पेरेंट्स ही ने मारा है इसको। भाई ऐसा नहीं होता, दूसरा बच्चा बिल्कुल सही है, उसको क्यों नहीं खा रहे वो? तो मरने के बाद कॉकटेल चबाता है बच्चे को थोड़ा सा, ज़िंदा बच्चे को कभी कॉकटेल नहीं मारता, याद रखिएगा। ये मरा है फीड ना मिलने की वजह से। अब मुझे समझ में ये नहीं आ रहा कि इसको फीड क्यों नहीं करवा रहे जब पहले वाले बच्चे को करवा रहे हैं। अब ये दूसरी ब्रीड है, मैं तीसरी ब्रीड तक वेट करूँगा। वेट इसलिए कर सकता हूँ क्योंकि मेरे बाकी पेयर ब्रीड कर रहे हैं, फिर मैं आपको अपडेट करूँगा इंशाअल्लाह ताला, इसके बारे में पूरा बताऊँगा।